तो ये भाई अपनी है पंद्रह बारह फेस वन गाड़ी जो टाटा की आती थी पहले। अब इस गाड़ी का नाम चेंज करके टाटा मोटर्स ने सोलह सोलह कर दिया है। तो हम साइड बाय साइड एक एक चीज़ इन दोनों गाड़ियों की देखेंगे कि पंद्रह बारह में पहले क्या आता था और अब B S six phase two गाड़ियों में जो कि अब सोलह सोलह के नाम से आएगी, उसमें आप लोगों को अब क्या मिलेगा। सबसे पहले फ्रंट लुक की अगर बात करें तो फ्रंट लुक बिल्कुल सेम है जो पंद्रह बारह में आपको मिलता था। सिर्फ छोटा सा चेंज एक क्या किया है कि ये बम्पर जो आपको पहले मिलता था वो अब थोड़ा हैवी कर दिया है और उसके साथ ही ये फुट पैड नीचे अटैच कर दिया है, जो कि पहले आपको कुछ इस तरीका का मिलता था। गाड़ी बिल्कुल सेम है, बस मॉडल का नाम चेंज करके अब पंद्रह बारह से सोलह सोलह कर दिया है, क्योंकि इस गाड़ी का इंजन की पावर बढ़ाई गई है और इस गाड़ी का ग्रोस वेट भी अब बढ़ा दिया गया है। इस गाड़ी में अब आपको दो मोड मिलेंगे, इकोनॉमी मोड और पावर मोड। पावर मोड में आप इस गाड़ी के इंजन की पावर 160 पीएस तक लेके जा सकते हैं और इकोनॉमी मोड में ये गाड़ी आपको वही पुरानी 125 पीएस की पावर देगी। ग्रोस वेट इस गाड़ी का सोलह जीरो बीस से बढ़ाकर सोलह एक सौ चालीस कर दिया गया है। अब इस गाड़ी के साथ आपको पेलोड भी ज़्यादा मिलने वाला है। तो वही फेस वन में बोनेट के नीचे आपको काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाएगी, जैसे कि यहाँ पे एयर इनटेक सिस्टम है और नीचे ही साथ के साथ इसका एयर फिल्टर दिया गया है। यहाँ पे ये इसका कूलेंट बॉक्स है और ये विंडशील्ड वॉशर है, उस तरफ पावर स्टीयरिंग की वो असेंबली है। phase 2 में आप देखोगे ना, phase 2 में बिल्कुल साफ है, यहाँ पे कुछ नहीं, विंडशील्ड वॉशर का एक डिब्बा दिया गया है और ये पावर स्टीयरिंग की असेंबली आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। एयर फिल्टर और एयर इनटेक का सिस्टम इसका पीछे कर दिया गया है BS6 phase 2 में। यहाँ पे आपका एयर फिल्टर रहेगा और ये आपका एयर इनटेक सिस्टम। ये है भाई पंद्रह बारह की साइड प्रोफाइल। यहाँ पे आप डीजल टैंक और यूरिया टैंक देख सकते हैं और कुछ इस तरीके की चेसी पंद्रह बारह की रहती थी और ये पंद्रह बारह का कैबिन देख सकते हो आप। तो भाई सोलह सोलह का कैबिन अगर आप साइड से देखते हो तो आपको यहाँ पे एफ ई की बैजिंग मिलेगी। एफ ई का मतलब है फ्यूल एफिशिएंट। इस गाड़ी की माइलेज को थोड़ा और इम्प्रूव किया गया है। और थोड़ा पीछे की तरफ अगर हम आ जाएं तो पीछे से थोड़ा इस कैबिन को निकाल दिया गया है। पीछे की तरफ आप देख सकते हैं कैबिन आपको थोड़ा निकला हुआ यहाँ से दिखेगा। तो ये स्पेस कैबिन के अंदर का बढ़ाया गया है। और आप इंजन के पोजीशन अगर देखो तो इंजन भी पीछे की तरफ कर दिया गया है गाड़ी का। गियर बॉक्स आप देख सकते हैं, अब गियर बॉक्स भी इस गाड़ी का चेंज कर दिया गया है। इस गाड़ी में आपको वायर वाला गियर बॉक्स मिलता है, जो कि पहले आपको टाटा में रोड वाला गियर बॉक्स मिलता था। डीजल टैंक की अगर बात करें तो डीजल टैंक भी चेंज कर दिया गया है। यहाँ पे आपको फाइबर का टैंक देखने को मिलेगा नई गाड़ियों में, और यहाँ पे आपको यूरिया का टैंक और ये चेसी रहेगी गाड़ी की। गाड़ी की लेंथ 22 फीट दोनों गाड़ियों की सेम है चेसिस की। और व्हील बेस अब इन गाड़ियों में आपको उनचास सौ का मिलेगा, जो कि अपनी पंद्रह बारह में पहले आपको अड़तालीस सौ का मिलता था। तो व्हील बेस भी अब थोड़ा सा और बढ़ाया गया है और इस गाड़ी की माइलेज भी इम्प्रूव की गई है। तो अब चलते हैं गाड़ियों के अंदर और इन गाड़ियों के कैबिन के अंदर की बात करते हैं कि इन गाड़ियों के कैबिन में क्या चेंजमेंट किया गया है। तो पहले पंद्रह बारह कैबिन देख लेते हैं हम। तो ये है भाई अपना पंद्रह बारह कैबिन।
खिड़की वही सेम है, सोलह सोलह में भी अब आपको यही सेम दरवाज़ा मिलेगा। सीट आप देख सकते हैं पंद्रह बारह में अभी आपको काफ़ी अच्छी मैकेनिकली सस्पेंडेड सीट मिलती थी, जो कि सेम सीट आपको सोलह सोलह में मिलने वाली है। मेन चेंजमेंट जो किया गया है वो किया गया स्टेयरिंग में। हम पहले पंद्रह बारह का इंटीरियर देखेंगे गाड़ी का कैबिन का, और फिर हम चलेंगे सोलह सोलह में उसका इंटीरियर देखेंगे। तो ये है भाई अपना पंद्रह बारह का इंटीरियर, जो कि टाटा की एलपीटी कैबिन वाली गाड़ियों में, फेस वन की सभी गाड़ियों में आपको कुछ इस तरीके का ही कैबिन मिलता था। ऐसा ही आपको सेम स्टेयरिंग टाटा के एलपीटी कैबिन में सभी में देखने को मिल जाता था। ये स्टेयरिंग के साइड में आपको लाइटों के स्विच दे दिए गए हैं। ये हैजार्ड लाइट का स्विच यहाँ पे मिल जाता था, यहाँ पे वाइपर कंट्रोल था, उसके अलावा इसमें कोई वो नहीं था। इसके अलावा आपको यहाँ पे यूरिया रीजनरेशन के स्विच मिल जाते थे, पावर ब्रेक और म्यूजिक प्लेयर मिल जाता था आपको यहाँ पे, और यहाँ पे ये एयर ब्लोअर के लिए स्विच मिल जाता था, और फाइव वोल्ट का आपको यहाँ पे चार्जिंग सॉकेट मिल जाता था। उधर आपको डैशबोर्ड में लोकेबल ग्लो बॉक्स मिल जाता है। ये कुछ इस तरीके की आपकी कंडक्टर सीट यहाँ पे रहती थी, और ये थोड़ा ऊंचा निकला हुआ सा आपको यहाँ पे अंदर देखने को मिलता था टाटा के सभी एलपीटी कैबिन्स में। तो अब चलते हैं भैया अपनी सोलह सोलह के कैबिन पे। सोलह सोलह में आपको कैबिन में काफ़ी सारा चेंजमेंट देखने को मिलेगा। तो ये है भाई अपनी सोलह सोलह का दरवाज़ा, जो कि मैंने बताया था इसमें कोई खास चेंजमेंट नहीं किया गया है। सीट भी आपको सेम मैकेनिकली सस्पेंडेड मिलती है, जो कि आपको पंद्रह बारह में मिलती थी। फुट पैड यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। अब चलते हैं इसके अंदर। जो मेन चेंजमेंट आपको देखने को मिलेगा ना, वो मिलेगा इसके स्टेयरिंग में। ये बिल्कुल कार वाला स्टेयरिंग दे दिया है, मस्त सा, बिल्कुल चलाने में भी बहुत मजा आता है इसको। स्टेयरिंग माउंटेन कंट्रोल दे दिए हैं आपके म्यूजिक प्लेयर के, आप इजीली इसको कंट्रोल कर सकते हो यहाँ से। तो ये स्टेयरिंग आपको टिल्ट और टेलीस्कोपिक एडजस्टमेंट के साथ मिल जाता है यहाँ पे। तो इधर अगर आप देखते हो तो इधर आपको वाइपर के साथ क्रूज कंट्रोल का ऑप्शन भी मिल जाता है। ये आप स्विच देख रहे हैं यहाँ पे, ये आपको क्रूज कंट्रोल का स्विच दिया गया है यहाँ पे। तो यहाँ पे आप इसको यहाँ से ऑन भी कर सकते हो, और इससे आप इस गाड़ी के क्रूज कंट्रोल का चालीस से ऊपर इस गाड़ी में आपको क्रूज कंट्रोल मिल जाएगा। तो क्रूज कंट्रोल इजीली आप इस गाड़ी के साथ एंजॉय कर पाओगे। हाईवे पे आपको ये बढ़िया माइलेज निकाल के देने वाला है, ड्राइवर को भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट मिलेगा इससे। इधर की तरफ देखते हो तो आपको वॉक थ्रू कैबिन मिलेगा। यहाँ पे जो आपको इंजन निकला हुआ निकता था वो अब यहाँ पे नहीं दिखने वाला है। ये गियर बॉक्स भी यहाँ पे चेंज कर दिया गया है। अब यहाँ पे आपको तार वाला गियर बॉक्स मिलेगा, तो और गियर लगाने में बिल्कुल कार की तरह आपके गियर लगने वाले हैं। यहाँ पे गाड़ी चलाने में बिल्कुल मज़ा आने वाला है। ये पीछे की तरफ आप देख सकते हो, इतना स्पेस यहाँ पे दे दिया गया है। पीछे की तरफ स्टीयरिंग माउंटेन कंट्रोल दे दिए गए हैं, यहाँ पे क्रूज कंट्रोल और वाइपर कंट्रोल दिए गए हैं। यहाँ पे आपको हेडलाइट के कंट्रोल मिल जाएंगे, यहाँ पे हैजार्ड लाइट स्विच और ये यहाँ पे आपको यूरिया जनरेशन। और इसके अलावा सभी गाड़ियों में आपको यहाँ दो मोड मिलेंगे, लाइट और हैवी का। तो लाइट मोड में आपको काफ़ी अच्छी माइलेज मिलने वाली है इन गाड़ियों के साथ। यहाँ पे फाइव वोल्ट का चार्जर, म्यूजिक प्लेयर, कुछ मॉडल्स में आपको यहाँ पे स्क्रीन भी देखने को मिलेगी, लेकिन वो अभी टाइम लगने वाला है। वो देखते हैं कब तक क्या अपडेट आएगा गाड़ियों के साथ।
यहाँ पर बात करें तो यहाँ पे आपको वॉक थ्रू कैबिन मिल जाता है, सीटों की पोजीशनिंग चेंज करी गई है, कंफर्टेबल सीट गाड़ियों के कैबिन के साथ दी जाने लगी है अब। और ये गियर बॉक्स अगर आप देखें तो बिल्कुल हल्का गियर बॉक्स, तार वाला गियर बॉक्स यहाँ पे दे दिया गया है और गाड़ी को चलाने में अलग ही मज़ा आने वाला बिल्कुल। यहाँ पे आपको ये स्पेस मिल जाता है एक्स्ट्रा अपने कागज़ वगैरह रखने के लिए। आपकी ब्लोअर्स की पोजीशन होगी, ये कंडक्टर साइड होगी, ड्राइवर सीट के पीछे आप देख सकते हो ये थोड़ा सा स्पेस जो बढ़ाया गया है, यहाँ पे स्टोरेज के लिए स्पेस बनाया गया है, इसमें आप अपना कुछ भी सामान वगैरह रख पाओगे इजीली। और इसको निकलवा के अगर आप सोने के लिए कंफर्टेबल सीट बनवाना चाहो तो वो स्पेस में भी आपके ड्राइवर को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। बिल्कुल एक तरीके से ठीक है, दो ड्राइवर ईजिली अगर लॉन्ग रूट पे गाड़ी लेके जानी है तो ईजिली इस गाड़ी के कैबिन के अंदर वो एडजस्ट कर पाएंगे। तो भाई कैबिन से निकल के अगर आप बाहर की तरफ आओगे तो यहाँ पीछे की तरफ भी आपको काफ़ी सारा चेंजमेंट देखने को मिलने वाला है। कमानियों की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको ग्रीस के लिए नोजल मिलती थी जो आप फेज टू गाड़ियों में नहीं मिलने वाली है। और हब ग्रीसिंग का टाइम भी इन गाड़ियों का बढ़ा दिया गया है। ये मान लो कि पिछली अपनी फेज वन गाड़ियों में एक लाख बीस हज़ार के आसपास आपको हब ग्रीसिंग करवानी पड़ती थी इन गाड़ियों में, जो कि अब कम से कम आपको तीन से चार लाख किलोमीटर के बाद ही करवाने की ज़रूरत पड़ेगी। चार लाख किलोमीटर तक को आपकी गाड़ी में हब ग्रीसिंग की आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है और ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो ये भाई अपनी पंद्रह बारह है और पंद्रह बारह की चेसी आप देख सकते हो, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। देखो यहाँ पे ग्रीसिंग के लिए आपको पिन वगैरह मिल जाती थी जो कि अब फेज टू गाड़ियों में नहीं मिलने वाली है। तो भाई ये साइड बाय साइड एक कंपैरिजन, छोटा सा कंपैरिजन बोल लो या जो बदलाव टाटा मोटर्स ने अपनी फेस वन गाड़ी से फेस टू में की है वो इस वीडियो में मैंने एक छोटी सी कोशिश की है दिखाने की। तो भाई टाटा के आने वाली सभी गाड़ियों में हमें कुछ इस तरीके का ही कैबिन मिलेगा जो एलपीटी मॉडल सब है हमें आने वाले टाइम में मिलेंगे, चाहे वो सीएनजी गाड़ियाँ हों चाहे वो डीजल गाड़ियाँ हों। तो BS6 phase 2 में हमें टाटा की तरफ से सेम कैबिन मिलने वाला है और हो सकता है टाइम के साथ उसमें कुछ और अपग्रेड्स आएँ, कुछ और इम्प्रूवमेंट आए, टाइम के साथ अपडेट आएगा, इम्प्रूवमेंट आएगी, वो हम आपके वीडियो के थ्रू शेयर ज़रूर करते रहेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और आपकी क्या राय है BS6 phase 1 और फेज़ 2 के बारे में नीचे कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दे सकते हैं।